Hey guys, welcome back to my YouTube channel power of plants. So जिस प्लांट के बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं वो है कोलियस का प्लांट, कोलियस का पौधा। सो, जो ये कोलियस का प्लांट होता है ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट है जिसमें आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स मिलेंगे। जैसे ये जो पहली वैरायटी आप देख रहे हैं, सेंटर में है थोड़ा सा पिंक एंड फिर थोड़ा सा ब्राउन की एक बॉर्डर बनी है, फिर एंडिंग में थोड़ी सी ग्रीन कलर की बॉर्डर बनी है। सो ये एक वैरायटी है जो मैं आपको दिखा रही हूँ और एक वैरायटी आती है और let's move to that variety. ये है एक टाइप की वैरायटी। सो ये जो वैरायटी देख रहे हैं आप मेरे सामने, एक है ब्राउन कलर की, ये डार्क ब्राउन लीव है उसका टोटली, और एक जो आती है थोड़ा लाइट ब्राउन लीव होता है और इसके बॉर्डर पे एक डिफरेंट ही कलर देखने को मिलेगा। सो ये जो प्लांट होता है इसमें इतने सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है। थोड़ा सा ऑरेंज कलर में आ जाएगा, लाइट ऑरेंज कलर में, एंड थोड़ा सा जो रहेगा ये ग्रीन कलर में आ जाएगा, या फिर कहीं पे ग्रीन डार्क ग्रीन कलर के लीव्स रहेंगे तो उस पर लाइट ग्रीन कलर के पैचेस बने रहेंगे। पैचेस में वेरिएशन आते हैं कलर के, और लीव्स में वेरिएशन आ जाते हैं। लीव्स के बॉर्डर पे जो लीव्स के डिज़ाइनिंग होती है उसमें वेरिएशन आ जाते हैं। कलर जो इसके लीव्स में फिल होते हैं उसमें वेरिएशन आते हैं। इतनी ज़्यादा वैरायटीज़ अवेलेबल होती है ये प्लांट की। पिच डार्क कलर की जो एक वैरायटी होती है जिसके लीव्स बहुत डार्क होते हैं वो भी आती है। Uh, और एक वैरायटी है जो मेरे पास, मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगी वो वैरायटी से। सो this are the cuttings जो मैंने कुछ डे पहले यहाँ पे लगा के रखी है। जैसे ही ये कटिंग ग्रो करना स्टार्ट कर देंगी मैं इसे पॉट में लगा दूंगी। यह है ब्राउन कलर, एक पिंक कलर का आ गया और फिर थोड़ा सा ग्रीनिश कलर आ रहा है इसमें। ओके, पहले हम इसकी केयरिंग के बारे में बात करेंगे कि इसके किस टाइप की केयरिंग लगती है, ज़्यादा केयरिंग, मीडियम केयरिंग या एकदम ही हाई केयरिंग। तो ऑफ कोर्स ये प्लांट को केयरिंग बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है। ध्यान, हर छोटी से छोटी बात का ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं कोई सी इंसेक्ट अटैक ना हो जाए, पानी की कमी ना हो जाए। अगर आप इसे एक दिन भी पानी नहीं देंगे तो ये प्लांट थोड़ा सा मुरझाए टाइप सा हो जाता है। तो पानी तो देते ही रहिए ये प्लांट को, थोड़ी एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ती है प्लांट की, तभी आपको बहुत अच्छा सा लुक देगा आपके गार्डन को। नाउ टॉकिंग अबाउट कि इसे प्लांट कैसे करना है, how to propagate this plant, कैसे प्रोपोगेशन करना है। सो सिंपल सा है कि जो स्टेम है इसे स्टेम कटिंग मेथड से प्रोपोगेट किया जाता है। आप कहीं से भी अपने आपके फ्रेंड्स होंगे या कोई फैमिली मेम्बर्स होंगे जिनके पास ये प्लांट है, वहाँ से स्टेम एक्सचेंज कीजिए प्लांट की और अपने घर पे स्टेम में लगा दीजिए। स्टेम में लगा दोगे उसके दो तीन दिन बाद ही ये रिज़ल्ट शो करेगा, अच्छी तरह से इसकी ग्रोथ जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। आप जब ये प्लांट को प्लांट करेंगे अपने पॉट में तो इसे कैस किस टाइप का सॉइल आप प्रोवाइड करें। सो जैसे हम सारे प्लांट्स के कंपो कंपोजिशन बनाते हैं कि सैंड कुछ पार्ट होता है, कुछ पार्ट हमारा सॉइल होता है, कुछ पार्ट हमारा वर्मी कंपोस्ट पिट होता है। तो इसमें भी ये केयर कर दीजिए, आप सैंड डालिए, थोड़ा सा सॉइल डालिए और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डालिए।
ये प्लांट के लिए जो बेसिक थिंग होती है कि वो सैंड जो होता है ये प्लांट के लिए बहुत नेसेसरी होता है, बिकॉज़ ये जो प्लांट होता है इसे स्टैंडिंग वाटर बिल्कुल पसंद नहीं आता है अपने पॉट में। स्टैंडिंग वाटर से प्लांट ख़राब हो जाता है। सो आप सैंड डालिए ताकि सैंड से जो पानी है, सैंड पोरस नेचर का होता है, सो सैंड से जो पानी है वो सारा फ्लो आउट हो जाए। और जब समर डेज़ आए, ज़्यादा धूप आए, तो ज़्यादा धूप में ये प्लांट को रखिए मत, बिकॉज़ मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या रिज़ल्ट होता है। जैसे देखिए ये प्लांट का कलर, सनलाइट नहीं लगी है, ये लीव्स डार्क है, और नीचे वाले देखिए जहाँ पे ज़्यादा सनलाइट लग गई सो वो लीव्स का कलर कैसे थोड़ा सा फेड हो गया है। सो, आप इसे समर समर डेज़ में उसका थोड़ा स्पेशल ध्यान रखिए। समर डेज़ में आप इसे ओवर एक्सेसिव सनलाइट में ना रखें, शेडी एरिया में रखें, सेमी शेडी एरिया एक दो घंटे की धूप दे दीजिए, फिर उसके बाद इसे सेमी शेड एरिया में रख दीजिए ताकि इसके जो लीव्स का कलर है वो फेड ना हो। बिकॉज़ ये प्लांट की जो ब्यूटी है, रियल ब्यूटी जो ये प्लांट की है, इसके लीव्स में ही है। लीव्स के कलर से ही इस प्लांट की ब्यूटी आती है। और अगर ये प्लांट को बुशी बनाना है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ये जो प्लांट में होती है कि आप ये प्लांट की पिंचिंग करते रहे। What does it mean by pinching? कि इसके जो स्टेम्स आते हैं आप न्यू न्यू स्टेम्स से पिंच ऑफ करते रहिए। अगर आप इसके जो स्टेम पे जो स्टार्टिंग में पिंच ऑफ नहीं करते रहेंगे तो ये जो प्लांट है वो अपवर्ड डायरेक्शन में ग्रोथ शुरू कर देगा और जो लीव्स है वो बहुत कम हो जाएंगे, स्टेम से ही बस ऊपर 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 बढ़ना स्टार्ट कर देगा। और अगर ये प्लांट पे फ्लावर्स आ रहे हैं, जैसे यहाँ पे फ्लावरिंग हो रही है, सो ये जो फ्लावर है आप इसे भी तोड़कर फेंक दीजिए, बिकॉज ये कहीं ना कहीं ये जो फ्लावर्स होता है आपकी जो प्लांट की जो ग्रोथ होती है उस पर अफेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। इस इस कारण भी आपका जो प्लांट होता है वो बुशी नहीं बनता है, वो टोटली अपवर्ड डायरेक्शन में बहुत ही कम लीव्स के साथ ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। सो नेसेसरी है कि आप इसकी पिंचिंग करें। फ्लावर्स जो आते हैं फ्लावर्स को भी आप कट ऑफ कर दीजिए वहाँ से, तब जाके ये बहुत अच्छे से ग्रो होगा। अब फर्टिलाइज़र किस टाइप का देना चाहिए प्लांट को, तो ऑफ कोर्स नीम ऑयल स्प्रे करते ही रहिए। दस से पंद्रह दिन तक के बीच के गैप में आप इसे नीम ऑयल स्प्रे कीजिए। वन मंथ की गैप में आप इसे वर्मी कंपोस्ट भी डालते रहिए, उससे इसकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी होंगी, बहुत ही बुशी बनेगा ये प्लांट। एंड मैं इसकी वाटरिंग की बात करूँगी। सो अगर वाटरिंग कैसी देना है तो ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं, ये प्लांट ओवर वाटरिंग टॉलरेट नहीं करता है। जब इसको प्लांट, ये जो प्लांट होता है, जब इसे वाटर की रिक्वायरमेंट होती है बहुत ज़्यादा, जब इसका वाटर ख़त्म हो जाता है, इसे पानी की जब ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो ये इंडिकेट करता है इसके जो सारे लीव्स जो लीव्स होते हैं वो सारे जो है बेंड डाउन होना स्टार्ट हो जाते हैं। इससे मतलब समझ आ जाता है कि प्लांट को पानी की अब ज़रूरत है, हार्डली ज़रूरत है। सो आप तब उसे वाटरिंग कीजिए। ऐसी नौबत तो आने मत दीजिए कि इसके लीव्स बेंड डाउन हो जाए, उसके पहले ही आप इसे वाटरिंग दे दीजिए। बट ज़्यादा वाटरिंग नहीं, दिन में एक एक बार भी चल जाएंगे। जब इसका टॉप सॉइल ड्राई हो जाए तब आप इसे वाटरिंग दे दीजिएगा। ओके, सो ये थी आज की वीडियो कोलियस प्लांट के बारे में। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग न्यू न्यू वीडियोस बनाती रहूँगी। So please like the video, subscribe to my channel and thanks for watching. Bye.